दोस्तों, साथियों, अगर आप एक शिक्षक हैं या फिर शिक्षक बनना चाहते हैं, आप BEd, DElEd, CTPM, BTC, DElEd जैसे कोई भी शिक्षक प्रशिक्षण कर रहे हैं तो आप एक न एक दिन शिक्षक बनने के पूरी अर्हता धारण करने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में आपको ICT के बारे में जानना बहुत ही आवश्यक है और ख़ासकर अगर जो शिक्षक विद्यालय में कार्यरत हैं उनके लिए तो बेहद ज़रूरी है, क्योंकि अभी के समय में उनके लिए यह ICT जानना बहुत ही आवश्यक है। यहाँ हम आपको बताएंगे कि ICT ka ful form kya होता है, इसे schoolon में क्यों लागू किया गया है, ICT के फ़ायदे क्या हैं और इसका उद्देश्य क्या है। छोटे से वीडियो में आपके तमाम सवालों का जवाब हम अभी देकर दूर कर देंगे। शिक्षक साथियों, अक्सर ऐसा देखा गया है कि ICT को विद्यालयों में लागू कर दिया गया है और शिक्षकों को प्रशिक्षण भी दिया जा रहा है, लेकिन बहुत सारे शिक्षक ICT ka ful form भी नहीं बता पा रहे हैं, जिसके कारण विद्यालयों में जांच टीम के द्वारा जब शिक्षकों से ICT के बारे में सवाल पूछे जाते हैं कि तो शिक्षक परेशानी में पड़ जाते हैं। लेकिन इस चैनल के माध्यम से शिक्षकों की तमाम समस्याओं को सुलझाने का प्रयास किया जाता है। तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं कि ICT ka ful form kya है। तो यहाँ हम आपको बतला दें कि ICT ka ful form होता है information and communication technology. Information and communication technology. आप भी बोलिए मेरे साथ, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। इसका अर्थ होता है सूचना और संचार प्रौद्योगिकी। तो आप जान गए कि ICT ka ful form क्या होता है, इसे याद कर लें, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, जिसका अर्थ होता है सूचना और संचार प्रौद्योगिकी। हम आपको बता दें कि ICT का मुख्य उद्देश्य क्या है। तो ICT उपकरणों का प्रयोग जिम्मेदारी के साथ तथा बिना किसी भेदभाव के सूचना को ढूंढने, उसे अन्वेषित करने, विश्लेषित करने तथा उसका आदान प्रदान करने एवं प्रस्तुत करने में प्रयोग में लाया जाता है। इस प्रकार ICT बहुत ही उद्देश्यों से भरा है। इसके साथ ही आपको यह भी जानना आवश्यक है कि शिक्षा में ICT कैसे मदद करता है। तो आपको बता दें कि शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया के लिए ICT द्वारा विभिन्न प्रकार के दृश्य श्रव्य सामग्रियों का भी चयन, निर्माण और उसके उपयोग में किया जाता है। दृश्य श्रव्य सामग्री के माध्यम से आपने देखा होगा कि विद्यार्थियों को विशेष लाभ होता है। विद्यार्थी प्रत्यक्ष रूप से देखते और सुनते हैं और उसका विश्लेषण भी करके बहुत कुछ सीखते हैं। इस तरह से वर्तमान समय में ICT शिक्षा जगत में क्रांति ला चुका है और इसके बहुत ही फायदे हैं। अब हम जानेंगे कि schoolon में ICT आखिर क्या है और इसे क्यों लागू किया गया है। तो आपको बता दें, schoolon में सूचना और संचार प्रौद्योगिकी ICT एक केंद्र प्रायोजित योजना है जो विद्यालयों के छात्रों को सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी आधारित शिक्षण उपलब्ध कराने के लिए दृढ़ संकल्पित है। इसमें बताया गया है कि ICT शिक्षा वह तरीका है जो सूचना के वितरण का समर्थन, संवर्धन और अनुकूलन करने के लिए सूचना और संचार प्रौद्योगिकी का उपयोग विद्यालयों में करना अति आवश्यक है। इसीलिए schoolon में ICT का प्रयोग करना शुरू प्रारंभ कर दिया गया है। अब हम बात करेंगे कि schoolon में ICT का लाभ क्या है। तो आपको बता दें कि शिक्षा के क्षेत्र में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी अर्थात ICT की भूमिका अत्यंत प्रभावशाली दृष्टिकोण बनाती जा रही है। विद्यालय प्रबंधन के विकेंद्रीकरण तथा लोकतांत्रिकरण पर आधारित होता है और शिक्षा में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी के बहुत सारे लाभ हैं। जैसे आपको बतला दें कि इसके लाभ संसाधनों के समन्वय में सहायक है, उत्तरदायित्व की भावना का विकास करता है, लक्ष्य की प्राप्ति हेतु नियंत्रण की आवश्यकता है, विचारों की स्वतंत्रता इसमें है, समानता लाना है। कंप्यूटर को आपने देखा होगा कभी भेदभाव नहीं करता, जो उसमें आप सूचना देंगे उसी के अनुरूप वो रिजल्ट आपको देता है। कार्य का विभाजन संबंधी अनेकों प्रकार के लाभ ICT के विद्यालयों में देखने को मिल रहे हैं। इतना ही नहीं, इसके साथ ही ICT ग्रामीण व सुदूर दुर्गम व पिछड़े क्षेत्रों को राष्ट्रीय नेटवर्क से जोड़ने में भी सहायक है। पिछड़े से पिछड़े इलाके को भी ICT के माध्यम से जोड़ा जा सकता है। यहाँ तक नवीनतम तकनीक को अपडेट करने, जनसंख्या के स्वास्थ्य और आंकड़ों का ज्ञान रखने में तथा बीमारियों को रोकथाम को कम करने में भी ICT का प्रमुख योगदान है। इसलिए सभी विद्यालयों में इसकी शिक्षा अनिवार्य कर दी गई है और आप सभी शिक्षकों को जानना बहुत ही।